दोस्तो हर इनसान की लाइफ का एक परपस ज़रूर होता है और वो है पैसे कमाना कोई जॉब के थूप पैसे कमाना चाहता है कोई बिजनेस के थूप पैसे कमा सकते हो वो इस वीडियो में आपको बताने जा रहूं तो पूरी वीडियो को ज़रूर देखेगा और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बाइल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजे ताकि जैसे ही मैं वीडियो को अप्लोड करूँ आपको हमारी वीडियो का एक नोटिफिकेशन मिल जाए दोस्तो इस टॉपिक को समझने के लिए आपको एक सवाल का जवाब देना होगा अगर आपकी 1,00,000 रुपे की लोटरी लगती है तो आप उस 1,00,000 रुपे से क्या करेंगे क्या आप आईफून करीदेंगे गूमने जाएंगे या फिर और कोई purpose जो आप उस 1,00,000 रुपे से करना चाहेंगे वो comment करके जरूर बताइएगा मैं थोड़ा आगे इसका reply करूँगा और वहाँ से आप सब कुछ समझने लगेंगे दोस्तो इस topic को अच्छी तरीके से समझाने के लिए पहले मैं आपको एक बात clear कर देना चाहता हूँ अभी आपको लग रहा होगा job का मतलब है एक company में employee की तरह काम करना और business का मतलब है अपनी खुद की company खोल देना यहाँ तक बिल्कुल सही है लेकिन छोटे level पे भी सोचके देखिए एक मजदूर जो एक ठेकेदार के अंडर गड़े खुदने का काम करता है तो वो भी job करता है और एक आदमी जो शाम को बंटिक्की की ठेली लगाता है बर्गर की ठेली लगाता है वो भी अपना business करता है तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि एक engineer जो एक company में काम कर रहा है वो उस बंटिक्की कमाने वाले से कम कमाता होगा वो job करके उससे ज़्यादा कमाता होगा और ये business करके उससे कम कमाता होगा तो उस हिसाब से भी सोच के देखेगा तो ज़्यादा अच्छी तरीके से आपको समझ आने लगेगा दोस्तो अब मैं आपको job और business के बीच में कुछ difference बताने जा रहा हूँ आपको ये देखना है कि आपको कौन सा point suitable लग रहा है उस हिसाब साब समझ जाएंगे कि आपको job करना चाहिए या फिर business करना चाहिए दोस्तो job की एक बहुत प्यारी चीज होती है कि job में security होती है अगर आपकी government job लग जाती है फिर तो 100% security है लेकिन अगर private job भी लगती है तो भले ही वो company डूब जाए आप दूसरी company में job करनेंगे और आपका increment होता रहेगा आप आगे बढ़ते जाएंगे लेकिन business में कोई security नहीं होती है ओस अकता है आपने आज अपनी company शुरू की या फिर अपना बंटिकी का ठेला शुरू किया आज आप बहुत जादा पैसे कमा लें लेकिन एक महीने बाद आपकी company डूब जाए या फिर आपके ठेले के सामने कोई और दूसरा ठेला खोल दे और आप बिलकुल भी earning ना कर पाएं तो कोई security नहीं होती है business में अब दोस्तो जॉब जो होती है वहाँ पे fixed income होती है अगर आपकी एक clerk की जॉब लग जाती है तो आप 40,000 रुबीज पर मंद कमाएंगे लेकिन आपने अपनी company शुरू की हो सकता है आपकी company बहुत जादा चल जाए आप पहले महिने में ही 50,000 रुपे पर मंद कमाने लगे और हो सकता है आप एक साल बाद भी 5,000 रुपे पर मंद कमा रहे हो तो कोई fixed income नहीं होती है business में तीसरी चीज जॉब में होती है आपको risk लेने की कोई ज़रूत नहीं है और आपको अपने mind को apply करने की ज़रूत नहीं है लेकिन business में आपको risk भी लेना पड़ेगा अपने mind को apply करके देखना होगा और नए नए तरीके लाने होंगे business करने के तो आप क्या चीज कर सकते हैं उस हिसाब से आपको सूचना चाहिए कि आपको business करना चाहिए या फिर आपको job करनी चाहिए अब दोस्तों मैंने आपसे एक सवाल पूछा था कि अगर आपको एक लाग रुपे की lottery लगती है तो आप उस पैसे से क्या करेंगे अगर आपका जवाब था कि मैं उस पैसे जाई फोन खरीदूँगा या फिर मैं उस पैसे से गोमने जाऊंगा और इसी तरह से कोई और जवाब जिसमें आप उस पैसे को 90% खर्च कर दें और सिर्फ 10% बचाने की सोचे हैं तो आपको job करनी चाहिए क्योंकि आपको next month भी income हो जाएगी और वो fixed रहेगी लेकिन अगर आपका जवाब था कि भाई मैं 10% खर्च करूँगा और 90% वापस कहीं पर इंवेस्ट कर दूँगा चाहे share market में कर दूँगा चाहे मैं अपनी दुकान खोलूँगा चाहे मैं उन पैसों को बचा के रखूँगा कहीं पर इंवेस्ट करने के लिए तब आपको बिजनस करना चाहिए क्योंकि मान लीजिए अगर आपके पिताजी की एक दुकान है और वो दुकान आपको पिताजी की थुरू मिल जाती है और आप उस दुकान पर बैठते हैं अब मान लीजिए कि उस दुकान की फिक्स्ट इनकम है 10,000 आप हर महिने कमा ही लेते हैं तो हो सकता है भाई कि आपने पहले महिने 10,000 कमाए और 10 के 10 उड़ा दिये अगर महिने कमाए 10 के 10 उड़ा दिये उस दुन आप 20,000 उड़ा सकते थे लेकिन अगर आप इसी तरीके से चलते रहे तो आप एक साल बाद भी 10,000 कमाएंगे 10,000 उड़ाते रहेंगे तो आप बिजनस में आगे नहीं बढ़ पाएंगे इसलिए आपको जॉब करनी चाहिए लेकिन अगर आपका जो नेचर है वो पैसे बचा कर वापिस इंवेस्ट करने का है तो आपको बिजनस करना चाहिए वही आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्रीब करना ना भूलीगा लाइक जरूर कीजिएगा वीडियो को और कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको वीडियो कैसे लगी है आप चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकता है लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है धन्यवाद